दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि उसे पसंद किया जाए और पसंद करने वाले व्यक्ति को gentleman कहते हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे उन सात आदतों के बारे में जो आपको gentleman बना देंगी, जो आपको सबके द्वारा पसंद करवाएंगी। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैबिट्स हैं। दोस्तों, ये सात आदतें मैंने जिस पुस्तक से ली हैं उसका नाम है 50 things every young person should know. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही शानदार पुस्तक है, लेकिन पुस्तक काफ़ी बड़ी है। 50 आदतें किसी वीडियो में बताना और उस पर अमल करना संभव नहीं है, इसलिए मैंने वो सात बातें इस पुस्तक से निकाली हैं जो आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है, जो आपको gentleman बना देंगी, आपको भीड़ से अलग खड़ा कर देंगी। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं ये सात आदतें कौन सी हैं। पहली आदत, पर्सनल हाइजीन। जी हाँ दोस्तों, क्या आप उस व्यक्ति को पसंद करेंगे जिसमें से स्मेल आती है, जिसमें से बदबू आती है? नहीं। तो इसलिए सबसे पहली आदत पर्सनल हाइजीन की है। जब आप हाइजीन का ध्यान रखते हैं, अपनी साफ सफाई का ध्यान रखते हैं, अपने शरीर पे काम करते हैं, तो लोग आपको पसंद करते हैं। दोस्तों, प्राकृतिक रूप से हर व्यक्ति को पसीना आता है और वो पसीना स्मेल करता है जो किसी को पसंद नहीं आती। इसलिए आप नियमित स्नान करें, अपने आप को साफ सुथरा रखें, पर्सनल हाइजीन का विशेष ध्यान रखें। हर व्यक्ति को खांसी और छींक आती है, यदि वो आपको आती हैं तो आप रुमाल, नैपकिन या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करें। जब आप पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखेंगे तो लोग आपको पसंद करेंगे, आप में से अलग ही एक सुगंध आएगी और आपका एक अलग ही व्यक्तित्व झलकेगा। तो दोस्तों, सबसे पहली और इम्पोर्टेंट आदत है पर्सनल हाइजीन की, जिसे आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। आपको अपने शरीर के साथ साथ मुख की सफाई का भी ध्यान रखना चाहिए, जिससे आपके मुंह से भी कोई दुर्गंध ना आए, कोई स्मेल ना आए। आपको डेली अपने दांतों को दो बार ब्रश करना चाहिए, सुबह और रात को सोते हुए। तो पर्सनल हाइजीन का ध्यान रख के आप सबके द्वारा पसंद किए जाएंगे। दोस्तों, दूसरी आदत है अपीयरेंस मैटर। जी हाँ दोस्तों, हमारा बाह्य लुक, हम बाहर से किस तरह से दिखते हैं, कैसे आपको मैनेज करते हैं, मेंटेन करते हैं, ये दूसरे व्यक्ति पर बहुत ही प्रभावशाली तरीके से असर डालता है। हमारे कपड़े कैसे हैं, वो प्रेस किए हुए, इस्त्री किए हुए हैं या नहीं, हमारे कपड़े छोटे बड़े तो नहीं हैं, हमारी कोई शर्ट मुड़ी हुई या कहीं से नीची और कहीं से ऊंची तो नहीं है, हमने जगह के हिसाब से, ओकेशन के हिसाब से, समय के हिसाब से सही कपड़ों का चुनाव किया है या नहीं किया है। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। आपका बाह्य लुक बहुत मैटर करता है। आपने किस तरह के जूते डाले हैं, किस कलर के कपड़े डाले हैं, आपने शर्ट डाली है, पैंट डाली है, जीन्स डाली है, ये जगह के हिसाब से और फंक्शन के हिसाब से बहुत मैटर करता है। तो दोस्तों, यदि आप एक अच्छे gentleman बनना चाहते हैं तो आपके कपड़ों का चुनाव सही होना चाहिए, आपके जूतों का चुनाव सही होना चाहिए और आपकी बाह्य अपीयरेंस बहुत अच्छी दिखनी चाहिए। मैं यहाँ पर ये नहीं कहना चाह रहा कि आपको बहुत महंगे कपड़े या जूते डालने हैं, आपको सलीके से डालने हैं, प्रेस करके डालने हैं, मुड़े तोड़े नहीं डालने हैं और अच्छी तरह से उनका ध्यान रखना है। दोस्तों, तीसरी आदत है नो योर बाउंड्रीज. जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट आदत है। जब हम दूसरे के स्पेस में, प्राइवेट स्पेस में अनाधिकृत यानी अनऑथराइज्ड तरीके से प्रवेश करते हैं तो ये किसी को पसंद नहीं आता। किसी भी व्यक्ति के प्राइवेसी में जब तक एंटर ना करें जब तक दूसरा व्यक्ति आपको उसके लिए परमिशन ना दे, परमिट ना करे। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत अच्छी आदत है। जब अपनी बाउंड्रीज को जानेंगे, आप अपने दायरे में रहेंगे और दूसरे व्यक्तियों के साथ सही ढंग से पेश आएंगे, बिहेव करेंगे, तो लोग आपको पसंद करेंगे। दूसरों की प्राइवेसी में बिल्कुल भी दखल ना दें। दोस्तों, चौथी आदत है बी पोलाइट। दोस्तों, अपने से सीनियर, अपने से बड़े, अपने बॉस के साथ तो हर व्यक्ति पोलाइट होता है। मज़ा तब है जब आप अपने से छोटों के साथ, अपने सबॉर्डिनेट के साथ, अपने कुलीग के साथ पोलाइटनेस के साथ, सरल स्वभाव के साथ पेश आएं। उस व्यक्ति को हर व्यक्ति पसंद करता है जो बोलने में मधुर होता है, मीठा होता है। आपने कोयल और कौवे की कहानी सुनी ही होगी। एक कर्कश वाणी वाला कौवा सबके द्वारा नकार दिया जाता है, लेकिन मीठा बोलने वाली कोयल सबको पसंद आती है। तो दोस्तों, सबके साथ मीठा व्यवहार करें, पोलाइट तरीके से बात करें, सरल स्वभाव में रहें। दोस्तों, पांचवी आदत है बोरोइंग एंड शेयरिंग। दोस्तों, हम एक ऐसे समाज में रहते हैं जहां हर व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता पड़ती है। हम लोगों के साथ शेयर भी करते हैं, उनसे उधार भी लेते हैं, लेकिन ध्यान ये रखना है कि यदि किसी व्यक्ति से कोई चीज़ आप बोरो करें तो उसे जब वापस करें तो वो पहले से बेहतर अवस्था में होनी चाहिए। मान लो आप किसी की गाड़ी मांगते हैं अपने काम के लिए, तो जब आप गाड़ी वापस करें तो ये ध्यान रखें कि गाड़ी वॉश करके वापस देनी है, गाड़ी धोकर वापस देनी है, और उसके साथ साथ जितना पेट्रोल या डीजल आपने इस्तेमाल किया है उससे कुछ ज़्यादा ही डीजल आपने डलवा कर उसकी गाड़ी में देना है, ताकि दूसरा व्यक्ति कभी भी आपको कोई भी चीज़ देने में संकोच ना करे। और यदि आप गंदी कंडीशन में, ख़राब कंडीशन में उस वस्तु को वापस करेंगे तो दूसरा व्यक्ति हमेशा ये सोचेगा कि मैंने क्यों अपनी चीज़ इस व्यक्ति को दी। तो यदि आप चाहते हैं कि आप एक gentleman बने तो ये बहुत अच्छी आदत है। दोस्तों, छठी आदत है रिस्पॉन्ड इनविटेशन। जी हाँ दोस्तों, जब कोई व्यक्ति किसी फंक्शन के लिए, किसी कार्यक्रम के लिए आपको इनवाइट करता है तो आपको उसे प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्ड करना है। इस बात का बड़ा महत्व है। आमतौर पर लोग रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं। दूसरा व्यक्ति जिसने आपको बुलाया है वो व्यवस्था तभी सही ढंग से कर पाता है जब उसको पता हो कि कितने गेस्ट आने वाले हैं। यदि आपका प्रोग्राम जाने का नहीं है तो आप कृपया करके उस व्यक्ति को सूचित करें कि मैं किसी कारणवश आपके कार्यक्रम में नहीं आ पा रहा, ताकि वो उस तरह से फिर व्यवस्था बनाए। और यदि आप जा रहे हैं तो विनम्रता पूर्वक उस इनविटेशन को स्वीकार करें और उस व्यक्ति को बताएं कि मैं आपके कार्यक्रम में आकर अपने आप को अच्छा महसूस करूंगा और मैं अवश्य आपके कार्यक्रम में आऊंगा। तो एक बहुत अच्छी आदत है कि आप इनविटेशन को रिस्पॉन्ड करना सीखें। दोस्तों, सातवीं और सबसे अंतिम आदत है रिस्पेक्ट साइलेंस। जी हाँ दोस्तों, हर व्यक्ति को शांति प्रिय होती है। जब आप ऐसी जगह होते हैं जहाँ की ये रिक्वायरमेंट है कि वहाँ शांति बरकरार रहनी चाहिए और उस कंडीशन में यदि आप शोर करते हैं, ज़्यादा बोलते हैं, तेज बोलते हैं, तो दूसरों की शांति में विघ्न डलता है, उनकी साइलेंस टूटती है। तो आपको दूसरों की साइलेंस को बरकरार रखना है, उनको रिस्पेक्ट देनी है, तभी आप एक अच्छे जेंटलमैन बनेंगे। दोस्तों, ये देखने में तो बहुत छोटी आदत लगती है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट आदत है। क्लास के अंदर भी टीचर उन्हीं बच्चों को पसंद करती है जो फालतू शोर शराबा नहीं करते, ध्यान से अपने काम को करते हैं, टीचर की कही हुई बात को समझते हैं और साइलेंस बरकरार रखते हैं। तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि दूसरों की साइलेंस को ना तोड़ें, उसे रिस्पेक्ट दें। दोस्तों, ये सात आदतें बहुत इंपॉर्टेंट आदतें हैं। यदि आप एक जेंटलमैन बनना चाहते हैं, एक ऐसे व्यक्ति बनना चाहते हैं जिसको सब पसंद करें, तो आपको इन सबको अपने आचरण में उतारना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और जिस विषय पर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊं उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।